आज की वीडियो में सरकार के एक नए पोर्टल के बारे में हम आपको जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है और आपको एक WEBSITE को सर्च करना है, जिस WEBSITE का नाम है myscheme dot G O V dot in. दोस्तों, इस WEBSITE के बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी दे देता हूँ। दोस्तों, जैसे हर किसी व्यक्ति के लिए सरकार की तरफ से अलग योजनाएं चलाई जाती हैं, लेकिन उस व्यक्ति को पता नहीं होता कि मेरे लिए कौन-कौन सी योजनाएं। बहुत सारी योजनाएं होती हैं जो अलग किसानों के लिए अलग योजनाएं होती हैं, विद्यार्थियों के लिए अलग योजनाएं होती हैं और दूसरे व्यक्तियों के लिए अलग योजनाएं होती हैं। तो अगर आप इस पोर्टल पे आ जाते हो जो myscheme dot G O V dot in है और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लेते हो और अपनी डिटेल सबमिट कर देते हो, तो यहाँ पे आपकी डिटेल के हिसाब से दिखाई जाता है कि आपके लिए सरकार की कौन-कौन सी स्कीम अवेलेबल हैं जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि अब आपको सभी योजनाओं को देखने की ज़रूरत नहीं है, इस पोर्टल पे आना है, अपना रजिस्ट्रेशन करना है और आपके लिए जो ज़रूरी स्कीम है उनके बारे में आपको पूरी जानकारी यहाँ से मिल जाएगी। तो सबसे पहले आपको फाइंड स्कीम फॉर यू पे आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना होगा, आप मेल हो, फीमेल हो, ट्रांसजेंडर हो, वो आपको सेलेक्ट करना होगा। जैसे मैं मेल हूँ। आपकी उम्र क्या है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। जैसे मेरी उम्र है 25 साल, तो मैं 25 सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। अब आपसे सबसे पहले पूछा जाता है कि आपका स्टेट कौन सा है, तो मैं स्टेट डाल देता हूँ। जैसे मेरा स्टेट है उत्तर प्रदेश। उसके बाद हम अर्बन में रहते हैं या रूरल में, तो आप ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं तो रूरल डाल दीजिए, नहीं तो अर्बन डाल दीजिए, शहरी क्षेत्र में रहते हैं तो, तो मैं रूरल डाल देता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। उसके बाद आप किस कैटेगरी से बिलोंग करती हो, जैसे जनरल, ओबीसी, एसटी, एससी, तो मैं जनरल कैटेगरी का हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आपको नो करना है, अगर आपके बॉडी पार्ट डैमेज है तो यस कर दीजिए, तो यहाँ पे आपको नो करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद पूछा जा रहा है कि आप स्टूडेंट हैं, अगर हैं तो यस करिए, नहीं तो नो करिए। आप, अ, क्या काम करती हैं ये पूछा जा रहा है। आप एम्प्लॉय हैं, अनएम्प्लॉयड हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, तो अभी मेरे पास कोई नौकरी नहीं है तो अनएम्प्लॉय हूँ मैं। नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। आपके पास बीपीएल कार्ड है क्या, है तो यस करिए, नहीं है तो नो करिए। और आपकी एनुअल इनकम कितनी है वो आपको दर्ज करनी है। जैसे मेरी सत्तर हज़ार है तो मैं सत्तर हज़ार डाल देता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपके लिए स्कीम खुल के आ गई है कि देखो सोशल वेलफेयर की चौदह स्कीम है आपके लिए, हेल्थ की दस हैं, बैंकिंग की आठ स्कीम है, सभी स्कीम आ गई हैं। अब इनके बारे में आपको डिटेल में जानना है तो आपको क्या करना होगा, इन पर क्लिक करना होगा। तो मैं सभी के बारे में डिटेल में जानना चाहता हूँ तो मैं सभी पे क्लिक करूँगा।
तो मैंने सभी पे क्लिक कर दिया। आप देख सकते हैं यहाँ पे हाउसिंग की है, घर मिलेगा हमें, क्या क्या चीज़ें होंगी वो सभी। अब सबमिट पे मैं क्लिक करता हूँ तो जैसे ही मैं सबमिट पे क्लिक करूँगा यहाँ पे हमारे सामने ये सभी योजनाएं हमारे लिए आ जाएंगी। अभी आप कहोगे कि ये तो इंग्लिश में आ रही हैं, हम कैसे समझेंगे? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंग्लिश के सामने एक बटन है हिंदी का, इस हिंदी पे आपको क्लिक करना है तो ये हिंदी में आने लगेंगी। तो ये वो इकतीस योजनाएं हैं जिनके लिए मैं अप्लाई कर सकता हूं, जिनके लिए मैं उत्तरदायी हूं, जिनकी योजनाओं का फायदा मैं ले सकता हूं। यहाँ पे सभी योजनाएं आ गई हैं, जैसे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। अगर इनके बारे में मुझे अधिक जानना है तो यहाँ पे क्लिक करना होगा और ये इनकी पूरी डिटेल खुल के आ जाएगी कि ये योजना क्या है और कैसे ये इस योजना का लाभ मिलेगा, क्या फ़ायदे हैं इस योजना के और कौन कौन पात्र है इस योजना का, आवेदन की प्रक्रिया क्या है, किस तरीके से आप आवेदन कर सकते हैं, आवश्यक दस्तावेज कौन कौन से लगेंगे और इसके अलावा पूरी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। अगर हम बैक करेंगे तो जो दूसरी योजनाएं हमारे लिए उनकी भी जानकारी आ जाएगी, तो उन पे भी हम क्लिक करके अधिक जानकारी ले सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे जो योजनाएं हमारे लिए हैं, जो हमारे हिसाब की योजनाएं, उनके बारे में संक्षिप्त में आपको बता दिया जाता है, पूरा प्रोसेस भी बताया जाता है कि किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इस पोर्टल पर जरूर आएं, जिस पोर्टल का नाम है myscheme dot G O V dot in. और इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दें। आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।